राधे राधे दोस्तों, आज बनाएँगे शिमला मिर्च और panir ki sabji, जो ये बहुत टेस्टी बनी है। आप इस तरह से सब्ज़ी किसी भी ओकेजन पे बना सकते हैं, आप सभी को बहुत पसंद आएगी। ये सिर्फ़ घर के बेसिक मसालों से तैयार किए हैं, फिर भी ये सब्ज़ी में बहुत बढ़िया टेस्ट आई है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इस सब्ज़ी को बनाने के लिए पनीर और शिमला मिर्च को क्यूब में कट किए हैं, देख सकते हैं। उसके बाद से यहाँ पे देखिए तीन बड़ा साइज़ के टमाटर पीस के ले लिए हैं। तीन बड़ी साइज़ के प्याज बारीक कटा हुआ, एक दालचीनी के टुकड़ा और दो से तीन हरी मिर्च। कढ़ाई में तेल डालेंगे, एक चम्मच जीरा डालेंगे और दालचीनी के टुकड़े डाल लेंगे और इसे चटकने देंगे। हमारा जीरा चटक चुका है, अब हरी मिर्च और प्याज को डाल लेंगे। प्याज आप जितना बारीक हो सके उतना बारीक कट कीजिएगा। प्याज को एक मिनट तक हाई फ्लेम पे भूनेंगे। प्याज का कलर ज़्यादा चेंज नहीं करेंगे। तो देखिए, प्याज को हमें इतना ही भूनना है। उसके बाद से अपने सारे शिमला मिर्च को डाल देंगे प्याज के अंदर और प्याज के साथ इसे मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच मिनट भूनेंगे। तो देखिए, इसे भूनते हुए करीब पाँच से छः मिनट हुआ है, देख सकते हैं। शिमला मिर्च का कलर थोड़ा चेंज हो गया है। मसाले तैयार करेंगे तो आधी कटोरी दही में डालेंगे आधी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधी चम्मच यहाँ पर गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच के करीब डालेंगे कसूरी मेथी। सभी मसाले को अच्छे से दही के साथ मिक्स करेंगे। यहाँ पर देखिए अच्छे से मिक्स कर ली। मिक्स करने के बाद से गैस के फ्लेम को लो रखेंगे और यहाँ पर दही वाले मसाले डाल देंगे। मसाले डालने के बाद से इसे लगातार चलाएँगे, नहीं तो हमारी दही फट जाएगी। तो इसे लगातार दो मिनट तक चलाते रहेंगे। गैस के फ्लेम को लो ही रखेंगे। तो देखिए इसे चलाते हुए करीब दो से तीन मिनट हो गया है। अब यहाँ पे एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डाल लेते हैं और इसे भी दो मिनट तक भून लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, मसाले जो है अच्छे से भून चुका है। अब यहीं पे अपना पिसा हुआ टमाटर डाल देंगे और साथ ही में डालेंगे स्वाद के अकॉर्डिंग नमक। तो यहाँ पे एक चम्मच डालेंगे काले, काला नमक और एक चम्मच डालेंगे यहाँ पे सादा नमक। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा और मसाले को अच्छे से भूनेंगे। नमक डालने से क्या होता है, टमाटर जो है अच्छे से पक जाता है। तो यहाँ पर नमक डाल के टमाटर को पाँच मिनट तक पकाएँगे। पाँच मिनट बाद देख सकते हैं मसाले जो है अच्छे से पक चुका है। अब यहीं पे एक चम्मच देसी घी डाल देंगे। घी डालने से क्या होगा, इस सब्ज़ी में बहुत बढ़िया टेस्ट आएगी और इसमें शाइनिंग भी आ जाएगी। घी डालने के बाद से एक मिनट तक और भून लेते हैं।
अब डाल लेते हैं यहाँ पे पानी। तो देखिए पहले थोड़ा सा पानी डालेंगे, देख सकते हैं गैस के फ्लेम को हाई कर देंगे। उसके बाद से थोड़ा और पानी डालेंगे और अपने सारे पनीर का क्यूब डाल देंगे। यहाँ पे हमने पनीर को फ्राई नहीं किए हैं, आप चाहे तो पनीर थोड़ा सा फ्राई करके ले सकते हैं, लेकिन पनीर फ्राई करने से क्या होता है, टाइट हो जाती है और उतना अच्छा नहीं लगता है। पनीर डालने के बाद से इसे थोड़ा सा मिक्स करेंगे, थोड़ा सा पानी और डाल लेंगे। देखिए हमको ग्रेवी थोड़ा थिक बनाना है, अगर आप अपने पसंद से ग्रेवी की कंसिस्टेंसी ज़्यादा या कम कर सकते हैं। यहाँ पर पानी डालने के बाद से हम गैस को कर देंगे मीडियम और इसे ढक के पाँच मिनट तक पकने देंगे। पाँच मिनट बाद देख सकते हैं जो ग्रेवी में बहुत ही अच्छी से उबाल आ रही है। ग्रेवी की कंसिस्टेंसी ठीक है, हमको इतना ही चाहिए। अब गैस को कर देते हैं लो। उसके बाद से यहाँ पे डालेंगे फ्रेश क्रीम। अगर आपके पास क्रीम ना हो तो आप ये घर के दूध के मलाई को फेंट के ले सकते हैं। तो यहाँ पर तीन से चार चम्मच डाल देंगे मलाई और इसे मिक्स करेंगे, गैस को कर देंगे बंद। तो बहुत ही बढ़िया और टेस्टी हमारा ये सब्ज़ी बन के तैयार होगा। बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप क्रीम डालना चाहते हैं तो डालिएगा, लेकिन क्रीम से बहुत बढ़िया टेस्ट। चलिए दोस्तों इसे फटाफट सर्व करते हैं। बहुत टेस्टी बनी है हमारी ये पनीर शिमला मिर्च की सब्ज़ी। आप भी किसी ओकेजन पे बनाइए। अगर आपको हमारी ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई होगी तो प्लीज़ प्लीज़ एक लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक लिए बाय।